रजस्थान के मोसम को लिएकर बड़ आप्डेट रजस्थान के कई सेरों में नीूनतम तापमान ऀसामान से पांस लिगीु से उपड रगए है वही मौसम विश्य स्टिम के मुताबिक दक्सिनी राजस्तान के उपर बने अंटी साइकलोन और उत्तर भारत में एक्टिव होते पक्सिम विक्सिर्ण के कारण ऐसा हो रहा है इन दोनों सिस्टेमों के कारण उत्तर पक्सिम से आने वारी हवाय जुह है वो कमजूर हो गई है वोई मौस्तम विवाक के अंदर जेपूर उसकी रिपोर्ट की अगर बात करें तो जेपूर जेसनमेर और जोटफूर सीकर समित काई सहरों भी तिरा तापमान 2 से 3 डिगरी 6 तक बड़ा है जिसके बाद इन सभी सहरों में जो है नियुनतम तापमान समाने से उपर चला गया चितूरगर और जेपूर समेत दुख सरे काई सहरों में तापमान समाने से 5 डिगरी उपर रहा वही बेकाने चुरू और जोटफुन और गंगानगर में भी सामाने से चार और जेसन मेर बार्ड मेर में सामाने से तीन डिगरी उपर अभी तापमान दर्च किया गया है वाइस कारण सेहरों में रात में सर्दी का साथ थोड़ा कम मिया पर अब हो गया है मोसम विससेगों के मुताबिक उत्तर भारत के जम्मु कस्मीर और मुजबराबाद के उपर एक पक्सी में विक्सोप सक्री हो रहा है जिससे नोर्दन विंड जो है आना रुक गई है यह उत्तरी हवाई जो है आना रुक गई है सकारण राजस्तान और दिल्ली अन्सियार समीर उत्तर भारत के कई राजों में तापमान बढ़ने लगा है और पल्यूसन का इस तर जो है वह बढ़ रहा है वह रास्तान के पिलानी बार्ड मेर में दिनका तापमान 37 तकल पहुँच गया इससे नहापर इन सहरों में तेज गर्मी जो है देखने को मिली इसी तरह जालोर में तापमान 372 और जोपूर भीकानेर में भी तापमान 36 और कोटा धूलपूर 12 करोली और अलवर जैसन में चुरू में दिनका तापमान 35 तकल देखने को मिली है वह नून्तम तापमान की बात करें तो नून्तम तापमान जो है सबसे कम तापमान 14.5 तकल रहा है फतेपूर सिकर का 16.2 और करोली का तापमान 16.4 डिगर 6.6 रेकॉर्ड किया गया इसके लावा उदेपूर का पारा 16.8 डिगरी के आसपास दर्च किया गया है वह नून्तम तापमान 17.2 डिगरी के आसपास दर्च हुआ है मौसम विभाग के और से इस तरह की जानकारी फिलाल निकल के सामने आ रही है आगामे दिनों में तापमान में राजस्तान में और भी बड़ोती होने के आसाथ जताएगा है फिर देर देर जो है तापमान में किरावट सुरू हो जाएगी